नमस्कार, आप देख रहे हैं Live Cities और मैं हूं आपके साथ साहेब अली। कथित तौर पर देशद्रोह का आरोप झेल रहे शर्जील इमाम के Mobile को पुलिस ने बरामद कर लिया है। दरअसल कहा यह जा रहा है कि शर्जील ने अपने Mobile फ़ोन को अपने घर पर छिपा करके रखा था। गिरफ्तारी के वक्त उसका Mobile फ़ोन नहीं बरामद हुआ था, तो अब जो है कि पुलिस के द्वारा उसके Mobile फ़ोन को बरामद किया गया है और Mobile फ़ोन Bihar से Delhi ले जाया जा रहा है। माना यह जा रहा है कि इस Mobile फ़ोन से कई अहम सबूत हाथ लगेंगे, जैसे कि पुलिस की जो चर्चा है उसमें जो ये बात सामने आ रही निकल के कि शर्जील के संपर्क किन किन लोगों से थे, किन किन लोगों के फ़ोन उसके Mobile पर आते थे, उसके नंबर पर किन किन लोगों से बातचीत होती थी, इन सब चीज़ों का खुलासा Mobile के जो रिकॉर्ड होता है, सीडीआर जिसको कहते हैं, कॉल रिकॉर्ड डिटेल जो होती है, उसमें पता चलेगा। और आपको बता दें कि शर्जील इमाम की गिरफ्तारी पिछले दिनों Bihar के जहानाबाद से हुई थी। दरअसल जहानाबाद का ही रहने वाला है शर्जील इमाम और वहां से पुलिस ने गिरफ्तार किया था, जबकि शर्जील इमाम और उसके परिवार वालों का यह कहना है कि उसने सरेंडर किया, ना कि पुलिस ने गिरफ्तार किया है। तो कथित तौर पर राष्ट्र विद्रोही बयानबाजी करने वाले jnu के छात्र शर्जील इमाम को Bihar के जहानाबाद से गिरफ्तार किया गया था। दरअसल शर्जील इमाम का एक वीडियो सोशल मीडिया पर वायरल हो रहा था, जिसमें वह कथित तौर पर देश विरोधी बयानबाजी करते नजर आ रहा है। अब आपको बता दें कि शर्जील इमाम जो है उसकी गिरफ्तारी के लिए पुलिस लगातार छापेमारी कर रही थी। कई प्रदेशों में उसके खिलाफ देशद्रोह का मुकदमा दर्ज किया गया और उसके बाद गिरफ्तारी के लिए जो तलाश है वो जारी हुई। Bihar में भी लगातार छापेमारी हो रही थी। Patna पुलिस और Delhi पुलिस दोनों कोऑर्डिनेट करके छापेमारी अभियान को अंजाम दे रही थी। जहानाबाद में, Patna में छापेमारी हुई। बताया जा रहा था कि शर्जील इमाम जो है Patna में छिपा हो सकता है और उसके बाद छापेमारी चालू हुई थी, लेकिन गिरफ्तारी जहानाबाद से हुई। शर्जील इमाम की मां और उसके जो भाई हैं उनका साफ तौर पर कहना है कि न्याय पर भरोसा है, न्यायालय पर भरोसा है और शर्जील इमाम को फंसाने की कोशिश की जा रही है। तो आपको बता दें कि शर्जील इमाम के Mobile फ़ोन को फिलहाल पुलिस Bihar से Delhi ले जा रही है। आप जान लेते हैं कि शर्जील इमाम आखिर चर्चा में क्यों है। तो शर्जील इमाम का एक वीडियो सोशल मीडिया पर वायरल हो रहा था, जिसमें वो कथित तौर पर देश विरोधी बयानबाजी करते नजर आ रहा था। पुलिस के मुताबिक वायरल वीडियो में शर्जील इमाम भाषण देते नजर आ रहा है कि प्रारंभिक जांच से पता चलता है कि यह वीडियो 16 जनवरी को एएमयू यानी कि अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी में एक सार्वजनिक भाषण के दौरान रिकॉर्ड किया गया था। वीडियो वायरल होता चला गया और मुकदमे दर्ज होते चले गए। फिलहाल शर्जील इमाम को गिरफ्तार कर Delhi पुलिस अपने साथ Delhi ले गई। पूछताछ जारी है, लेकिन इस बीच Mobile मिला है जिसको Bihar से Delhi ले जाया जा रहा है। अब देखने वाली बात हुई कि Mobile डिटेल जो सामने आती है उसमें क्या कुछ खुलासे होते हैं। फिलहाल आप Live Cities के साथ बने रहिए। हमारे यूट्यूब चैनल को अगर अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया, सब्सक्राइब करिए, Facebook पेज को लाइक करिए। विस्तार से खबरों को पढ़ने के लिए live cities dot in पर जाएं। धन्यवाद।